दोस्तों, आज हम बात करेंगे hamdard jawarish jalinus के बारे में। इसके फायदे क्या हैं, कैसे आपको लेना है, प्राइस क्या है, ingredients क्या है, ये सारी जानकारी जो है आज की इस video में आपको दूंगा। तो अगर पहले इसके प्राइस से शुरुआत करें तो देखिए दो सौ पचास रुपए में ये आपको जो है एक सौ पचास ग्राम मिलता है। दोस्तों, आप इसे जो यूनानी मेडिकल स्टोर होते हैं वहां से जो है आप इसे खरीद सकते हैं या आप इसे ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। देखिए, ऑनलाइन खरीदने की लिंक video के डिस्क्रिप्शन पर अवेलेबल है। और अगर बात करें इसके ingredients की, यानी कि jawarish jalinus में क्या-क्या है, अगर इसकी बात करें तो देखिए इसमें जो है बाल छड़, तजकलमी, इलायची खुर्द, दालचीनी, नागरमोथा, फिलफिल स्याह आदि इस प्रकार के ingredients से जो है इसे बनाया गया है, जिससे ये मेडिसिन बनके तैयार होती है। तो चलिए फिर अब बात करते हैं इसके फायदों के बारे में। तो देखिए, पेट के रोगों के लिए यह अच्छी दवा है। यह डाइजेस्टिव एंजाइम को बढ़ाकर हाजमा ठीक करती है। इसके अलावा सीने की जलन, एसिडिटी, खट्टी डकार आना, इसके अलावा ब्लोटिंग की शिकायत है, पेट फूलने की शिकायत है, पेट में दर्द, इसके अलावा खाना खाने के बाद पेट आपको भारी भारी लगता है, बहुत ज्यादा पेट भारी लगता है खाना खाने के बाद में, तो इस टाइप की प्रॉब्लम में जो है फायदा करती है। दोस्तों देखिए, ये जो है आपके डाइजेशन को इंप्रूव करती है और अगर आपको भूख कम लगती है तो भूख में भी सुधार करती है, ये एपिटाइट को इंप्रूव करती है। दोस्तों, ये आपके पेट और आंतों के मूवमेंट को सही करती है। और इसके अलावा अगर आपको कॉन्स्टिपेशन होता है, कब्ज होता है, तो उसमें भी काफी फायदा करती है मेडिसिन, जिससे बवासीर यानी पाइल्स में भी फायदा होता है। अब देखिए, पेट की खराबी की वजह से होने वाली मुंह की बदबू को दूर करती है। दोस्तों, इसके अलावा ये किडनी और ब्लैडर को भी स्ट्रेंथ देती है, ताकत देती है। पेशाब की जलन, पेशाब में रुकावट, पेशाब करते समय होने वाली दर्द, तो उसमें भी फायदा करती है ये। तो दोस्तों, इस प्रकार से इसके जो है फायदे हैं। देखिए, अगर बात करें इसके डोज की, यानी कि आपको इसे कैसे लेना होता है, अगर इसकी बात करें तो देखिए पांच से दस ग्राम आपको लेना है और खाना खाने के बाद पानी के साथ जो है आपको लेना होता है। और देखिए, आप इसको जो है एक दिन में एक ही बार लीजिए। इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, लेकिन जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं वे इसे लेने से पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लें, क्योंकि देखिए प्रेगनेंसी के दौरान अननेसेसरी कोई भी मेडिसिन लेना है वो सही नहीं होता, तो इसलिए इस बारे में आप पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अब अगर बात करें इसके साइड इफेक्ट की, तो इसका ऐसा कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन तब भी इसे लेने के बाद अगर आपको कुछ भी हेल्थ में इश्यू लगता है तो आप इसे लेना है वो बंद भी कर सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए आप डॉक्टर से भी सलाह वो ले सकते हैं। हालांकि इसका ऐसा कोई साइड इफेक्ट नहीं है।
तो दोस्तों ये थी jawarish jalinus के बारे में जानकारी। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन आपके मन में चल रहा हो तो आप मुझे कमेंट्स के द्वारा भी पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.